वीडियो तो बाद आज ओडियो जरीए अम्रित पाल सिंग ने जथेदार साहिब नू किती अपील पाई अम्रित पाल सिंग दे मुद्देते ग्रैम मंत्री अमिशादा आया ब्यान पार्त वीच ग्वांडी देश पाकिस्तान दी सरकार दा ट्वीटर अकाउंट किता गया ब्लोग अम्रित पाल सिंग दे करिबी अवतार सिंग खंडा अजाद वलों अपने फेस्बुक खाते दे एक ओडियो जारी किती की है जिस वीच अम्रित पाल सिंग अपने बारे दास्ते सुने जा सकते हैं दर असल वीडियो मैसेज तो बाद हुन वारिस पंजाब दे जथे बंदी दे मुखी अम्रित पाल सिंग दा ओडियो मैसेज समने आया है इस कथित ओडियो मैसेज वीच ओ जथेदार श्रीयकाल तक नूवड़ी अपील कार रही हैं ओडियो वीच अमरित पाल सिंग ने जथेदार नो मुड़ अपील किती है कि ओ सर्बत खाल सब लोन सिर्फ एना ही नहीं वार्ष पंजाब दे मुखी ने किया कि सर्बत खाल सा सद के जथेदार होंदा सबूत देओ ओडियो वीच अमरित पाल सिंग ने किया कि जथे सियासत करनी है ता जथेदार बन के की करना है दास दिये के बीते दिन अमरित पाल सिंग ने विसाखी ते सरबत खाल सब लोन दी अपील किती सी जिस ते हुन तक जतेदार हरपी सिंग वलों कोई जवाब नहीं आया है एस तो इलावा अमरित पाल सिंग दे वीडियो तो बाद एग अलवी सामने आ रही सी कि ओना ने सरेंडर करें ली तिन शर्ता रखिया हैं पर ओडियो मैसेज दे जरिये अमरित पाल सिंग ने अपनी स्थिती स्पस्ट कीती है ओडियो मैसेज वीच अमरित पाल सिंग ने किया कि मैं जेल जान तो नहीं कबरोंदा है कथी तोडियो भी चमरित पास इनने एवीस पश्ट कीता है कि पहला मणी वीडियो किसे दे दबा हेट नहीं बढ़ाएगी ओना के कि कुछ लोग कह रहे हैं कि मैं गिर्फतारी से बंदी शर्त रखी है पर ओ गल्त है मैं जी ही कोई मांग नहीं रखी है ओना के कि पुलिस ने जो करना है कर ले ओना के कि सारीयं तिरां एक जुट होन अपनी होंदा सबूत देो ए सिर्फ मेरा सवाल नहीं है अब इस दिली ही ते यह संकतां तक मैसेज मेरा पचाओ कि इतना दी कोई करने की मैं चड़ दी कला जाए ना मैं को एह जी मांग रखी है कुछ यवड मरी यां देया ना कई भी जी मिनू फड़े हो दे में नो कुटे हो ना एह जी गली कहना नहीं की ती मैं कर देना कोई होई नहीं कैसे ना कोई शर्त रखी सो यह की जड़े बेवकुफ हैं मार रहे हैं कि पही उन्हें आप मंग रहे हैं कोई मांग मैं सरकार गड़ी में रखी मैं जी जद हधार साब नो किया वे सर्वात खाल दसादो सर्वात खाल साद के अपने जास हदार हों आज भी स्यास्त करनी हैं आज भी अपने होई कम करनी जड़े पहला कर दे रहे हैं तो सानूं गे गल समझनी चाहीद है विए अज समाएं किते कौम ने एक जोट होना चाहीद है मैं सारी आपनी हो उन्ता सबूत देन दी लोड है जो आज जो लूम सरकार कर रही है किसे ते सब्सक्राइब कर देने हैं कोई कांस्परिसी नहीं है कि एक गाल जो तेनों पता वे बिखड़े पहने तो यह नहादे हैं ना हो जे फोन देने जिए में पहले हैं उन्दे सी वड़े ना मैग लगे हैं देने ना आलपी अपनी वाज के लिए जावे कि एतना करके जड़ा लागता है बाकि से थोड़ी जी अगेनों भी जरूर होई है यह कोई शक्राइब काल नहीं कि आठ पैर वारी एक परशादा जड़ा एक दो शकीद है बाज तो फिर नहीं देने सारा कोश नहीं शकीदा सो इसकर के सब्सक्राइब उन्होंनों को पी हार गाल ची दुबदा अनी मननी जेडी यह ना सद्गुर सच्चे पाश ने बड़ी करपा की ती आपी जड़ी आप चाड़ी कला जें जो यह जड़ा मैसे ही मेरा समय के पचाव वाहिगुर जी का खाल सा वाहिगुर जी की फत्रें अमरित पाल सिंग दे मुद्दे ते ग्रैम मंतरी अमिश्यादा वड़ा ब्यान समने आया है उन्हा कि पंजाब सरकार ने अमरित पाल सिंग दे मुद्दे ते सक्त कारवाई किती है अग्गे भी पंजाब सरकार जो भी फैसला लवेगी केंदर नाड है कानून विवस्था लेके केंदर सरकार सारे सूब्रियां दे नाड़ खड़ी है। इस कारवाई तो बाद पारत दे लोग पाकिस्तान सरकार दा ट्वीटर अकाउंट नहीं देख सकनगे। इस कारवाई तो बाद पाकिस्तान सरकार दा ट्वीटर अकाउंट पार दे लोगा नू दिखाई नहीं दवेगा। तो अनुदास दिये के दिशा निर्देशा दे कान ट्वीटर देश दी अदाल्त द्वारा जारी अदेश जा उचित कानूनी मांगते हार तरां दे खाते नू बैन करली सुतंतर है। कान सोवा हन की अकाल तक्त साहिब दे हुकम नू मान दे अमरितपाल सिंग तक्त श्री केसगर साहे विखे मीडिय दे समने आत्म समर्पन कार सागदे हां। केसगर साहे विखे पुलिस फोर्स दी तैनाती बारे पुछया गया ता उनना किया कि अमन कानून दी स्थिती कायम रखनी अजीहा किता गया है। औना किसे कारना तो जेलना वीचे डखकन नाल तुसी की सुने हा दे रहे हो। पंजाबियां दी अपनी पार्टी है, सही मेने ते पंजाब दी वारेस पार्टी शोमनी काली दल है, असी किसे हाले तक कोई मर्जी करना पर अमन शांती पाईचार एक सांज नी तुटन दे मागी, पंजाब दी तरक्की निर्बर है, एक पीस ते अमन शांती है, जो नो जो करना चाहूंदा क्योंकि वीडियो सही है फेक है जिकल पर बड़ा चीचा हो नहीं है तो जिदो तक मैंने पंजाब का सी मैं इनना ही किना चोना है पर गवांत माननों की जड़े इनुसेंट बंद्यानों फड़ फड़ के पुल्स बहुत नौजवान बच्चे जड़े पोस्ट या को इसे किते लाइक किती है कोई अंबर शक्या है उननों फड़ फड़ के तुसी अंदर जेलाज पाऊंगे की मैसेज दे रहे हूं इनुसेंट बच्चेयानों इमीजेडली छड़ना चाहिदा कई मिलना दा कड़तो कड़ सो बच्चे दा सी चड़ाए है मैं आ आप जाके स्टीम ना गल करके साड़ी लीगल टीम ने गल करके चड़ाए है क्योंकि वो बिचारे तक इनुसेंट है दैशियत दा महौल पंजाब चीन होना चाहिदा जथे दा श्रीया काल तक तग्यानी हर्पी सिंग ने पंजाब दे मजूदा हलाता नू लेके वड़ा बियान दिता है औना किया कि पहला आप महोल बिगडन दिता गया फिर कंट्रोल दे ना ते सीख न उजबाना त्यां गिर्फतारियां शुरू किते हैं चोटे मसले नू लेके कि ट्रेप लाए गया सीथे सी कुस वीच फास गई औना किया कि टार्गेट करन वाड़ा शातर ह ये जंग जितनी है तासानों अपने जस्बाता ते कंट्रोल करना हुएगा जथे दर गयनी हर्पी सिंग ने दावा किता की किसानी अंदोलन दोरान जिस तरह नाड सिखने शांती नाड आते होंसले दे जरी ये पूरी दुनिया वीच अपनी इमेज काइम किती सी उसनों नुकसान पहुंचों दी कोशिश करन दे ली सरकारां वलों गल्त नेरेटिव सिर जया गया है नैशनल मीडिया निक प्रोपेगेंडा चलाया इस दे पीछे सिक विरोधी ताक्तां दी बोत वड़ी शाजिश है जतेदार साइब ने सरकार कोड़ों सवाल पुछे कि यो दसन की जिस तरह नार अमरितपाल सिंग नु फड़न देली उप्रेशन चलाया गया है कि बूर्ज जवाहर सिंग वाला आते पर गाड़ी कान दे तीन पगोड़े मुल्जमा नु फड़न देली पुलिस नी अजीहा उप्रेशन चलाया है मोड बंब तमाके दे मुल्जम पगोड़े हले तक नहीं फड़ेगे इसते सरकार नु विचार करना चाहिदा है सेउट किसान मोचा पंजाब चैप्टर दी मीटिंग चंडिगर दे किसान पवन वीच हरींदर सिंग लखवाल गुर्मी सिंग मेमा आते हजी सिंग रवीदी परदान गी हेट हुई जिस विच बेमोस में मीन आर फसलां दा नुकसान अते पंजाब अंदर बने दैशे दे महोल बारे विस्थार विच विच विचार चर्चा हुई पतरकारा नु जानकारी दिन दे आगवा ने क्या कि अमरित पासिंग अते उस दे साथिय नु फड़न ली के अंदर दे पंजाब सरकारवल नु जान बुज के अते तैशु दा तरीके नर पंजाब दा शांत महोल खराब किता जारिया है ओना के की पंजाबी नोजवाना ते लाएगे एनसे कानूना नु खतम किता जावे अते बेकसु नोजवाना ते फड़ो फड़ाई बंदकार के गिर्फतार बेकसु नोजवाना नु रहा किता जावे पढ़ाई हो रही है ते दैस्ता महोल सारे पंजाब दे अंदर पैदा किता जा रहा है रोज दो चार पिंडानू के एरके तलाशियां हों दियाने रोज साधियां गड़ियां के एरके एरके उत्थे तलाशियां हों दियाने यह ता सानू 1994 इनदबे वड़ा महाँ ऐ सरकारां जाद करवा रहे हैं ने एदे बिच महाँ खराब करन दे बिच असी दो में सरकारा नो पामे केंदर सरकारा पामे पंजाब सरकारा दो ना नो बराबर जुम्हें बार ठेहराऊने हैं ति असी चताबनी दिनने या भी फौरी तोर ते अजदी SGM दी मीटंग दे बेच फैसला होया, जिनने साथे नौजवान, जिनने साथे भीद फड़े गये ने, चुठे परचे पाए गये ने, उन्नानू फौरी तोर ते रहा किता जावे, ति उन्ना दे परचे जड़े पैसला ते दूसरा जेटी फसलां दी नकसान होया, ओदे बारे मैं माजी दस्वान, पत्रकार रवीरो, आजदा संदा जेडा दुज्या जड़े जड़े जड़ियां पिछले दी गड़े मारी होई है ते लगातार मी पहरे आए, ओदे नाल प्रोईपोर जिलेदा, फाहले नकसान होया, कंक मारी गई है, और पंजाब दे वेचे जड़े सारे पासे वेख दे आते, लगपाग पंजाब प्रसाइंट कंक के जड़ियों वेशगी है, नकसान नहीं गई है, काटा पया बटा कसान आनों, और नाल दी नाल जड़े बाग ने, फाइल का बोर एरिया, ब जड़े जड़े बड़ी बड़ी मार पाई है, यह तर दवापे एरिये जड़ा आलू सी और पटके मक्की बीजी गई हो भी मारी गई है, और लगा लागपा के बड़ी पत दे तबाई होई कसाना दी, ता जड़े पंजाब सरकार ने क्या है, कैसी 16,000 मावजा दे मांगे, के के बड़ी होई हो बति काटे, साथी आजडी मीठ दी मांगे के मावजा जड़ा ऊपंजाह healthy घाया रपया देता जावे है जड़ी सारी फशल तबाह होई है, जड़ी बड़ी पत nouveau काट थे कसाना दी गई हो दे, बदले भी कसाना दीना मावजा देता जड़ा दे उड़ करदोरी कर नहीं गया तो उदी साठी मांगे के सारियां तुरंत करदोरीयां कितियां जाना और जिडा मुआवजे दी रखम जित्ती तय कीती गई है बहुत काटे वो बदाई जावे और पन्या हयातों उपर कीती जावे और जिडा बकैन वाला लाके देवेच सो परसंट कर दे के पूरा कीता जावे देते सरकार ने जडा अवदा सरवे किता है वदे पूरा नहीं होया तो दे जही जोगदान पाँना जोने आके सब्सक्राइव थो अब ड़र पोटे और अशी मीटंग देवे ते जड़ी ए बुक्मतरीयां रखना जोने और थे जड़ी तो मंगी मन्जूरी नू वाटर प्रिवेंशन एंड पल्यूशन कंट्रोल एक्ट तहत मन्जूरी तो इंकार करन ते इस दे खिलाफ अपील दे फैसला ना लेंदा मामला पंजाब ते हर्याना हाई कोड पोंच गया है हाई कोड ने पंजाब सरकार नू इस बारे दो हफ्तें विच फैसला लेंदा अदेश दिता है फैक्टरी वड़ेंदा दोश है कि उना दी फैक्टरी दे बाहर तरने ते बैठे तरना कारियां दे दबाहेट सरकार उना दी फैक्टरी नू चलन नहीं दे रही पंजाब दे मुख मंत्री पगवांतमान ने भी फैक्टरी बांद करने हुकम दिते हां एही कारन है कि सबंदत अथोर्टी उस दी अपील सुनन दे बावजुद कोई हुकम जारी नहीं कार रही फैक्टरी नाल सबंदत अथोर्ट तो मांग कीती है कि इस मामले नूँ होर अधिकारियां गे सुना के हुकम जारी किता जावी हाई कोट ने हुन पंजाब सरकार नूँ दो हफते वीज़ सारे पहलुआ नूँ देखन तो बाद आदेश जारी करन दा हुकम दे दिता है एस हुकम नाल हाई कोट ने जीराश राफ एक्टरी दी इस परटेशन दा निप टारा कार दिता है पाकिस्तान वीच वासदे सिख पाइचारे नूँ वक्री कौम वज्जों मानता मिली है पाकिस्तान विच मर्दम्शुमारी वेड़े हुँँ सिकपा इचारे नू sulph mayoría कोम्बन्या गया है पाकिस्तान विच सिकपा इचारे नू ए हक्लमी लड़ाई मगरों प्रापत होया है पाकिस्तान सिख पाईचारे नू जण गणना दे फार्मा वीच कालम नंबर 6 दर्ज किता गया है इसे तरह मुसल्मान इसाई, हिंदू, कादियानी, एमदी, दलीत लीकरम वार वक्खो वक्रे कालम बनाएगे हैं उन तक सिख पाईचारे दी गिंती होर तर्मा दे नाम हेटी कालम वीचुन्दी सी, जिसकान सिख पाईचारे दी सई गिंती बरे आंकडे नहीं साई उन पाकिस्तान वीच सिख पाईचारे दी अबादी दे असल आंकडे सामने ओनगे इस वार जन गर्ना डिजिटल तोरते किती जारी है अते ओनलाइन नवे फार्मा चे सिखनू वकरी कोंवजो दाल्स कार देयां एक वकरा कालम बनाया गया है जन गर्ना दे नवे फार्म सिर्फ ओनलाइन उपलाबधान जदकी सबंदत वी पागदी टीम वलों लोकानू फिलहाल पुराणे फार्मा ते ही अपनी जानकारी पर अले किया जारे है बाच अधिकारियां वलों उना दी ओनलाइन एंट्री किती जावेगी इस दोरान शोशल मीडिया ते मर्दम शुमारी दे पुराणे फार्मा दियां तस्वीरां वी वारल हो रिया है जिगर योग है कि पेशावर हाई कोर्च स्थानक सिखाँ वलों तेई मार्च 2017 नूँ एक पेटीचन दायर किती गई सी इस दे लगपग साड़े पांस साल बाद सुप्रीम कोर्च मामला पॉंचन ते जाजने चीफ मर्दम शुमारी कमिशनर पाकिस्तान ब्यूरो ओफ स्टेटिक्स अते सबंदित मंत्राले नू नोटिस जारी कर देया सिखानू जण गर्ना सुचीच वखरे तोरते शामिल करन्दे हुकम देते हान पच्मी बंगाल दी मुख मंत्री ममता बेनरजीत रिन मूल कॉंग्रेस देने तामा ते वरकरां दे नाल बुधवानू शेर दे माद वीच रेड रोड ते डोक्टर बीयार अंबेत कर दे बुथ दे सामने रात पार तरने ते बैठी रही पच्मी बंगाल प्रती केंदर दे कथित पक पाती रवये दे विरोध वीच मुख मंत्री बुधवार्तो कोलकाताच दो दिना तरने दे है बुधवानू अपना रुख बदल देऊना सारिया सियासी पार्टियानू अगले साल हून वालिया लोक सबा चोना विच पार्टी जंता पार्टी खिलाफ एक जुट होके लड़न दी अपील किती और अपोजिशन पार्टी को एक साथ में लड़ना है और बीजेपी को इधर से हाटाना है देश से हाटाना है कुर्शी से हाटाना है चियार से हाटाना है होल ओ पार्टी को एक कड़ा होके लड़ना है कामियाभी का साथ लड़ना है सार पडूसी का साथ लड़ना है और बीजेपी को इधर से हाटाना है यह देश को सबसे सबसे बड़ा अहुंकारी हिंदी में किसको गद्दार कहते हैं मैं गद्दार इस नोट गूड लेंगवेज इसी के लिए आम देश का दुस्मन नहीं कहेंगे ओई सही कुछ आप बता देजिए आम हैं तो हिंदी नहीं जानते देश का दुस्थासन है यह अच्छा है ना बढ़िया वाड है ना देश का दुस्थासन को हटाईए और हिंदुस्तान को बचाईए दुज्यदन को हटाईए और देश को बचाईए भाजपाव वाशिंग मेशिन को हटाईए और जंता को बचाईए और बीजेपी को हटाई है और लोक्त चंत को बचाइए और बिजे को हटाई को ढाये तो मैंगे जनता को बचाइए जये मजदूर हो जय किसान हो जये स्टूडेंट्स ऋचाई झाल